नमस्कार, आप देख रहे हैं प्रभासाक्षी न्यूज नेटवर्क का बेहद ही खास कार्यक्रम SunteHoNetaji. मध्य प्रदेश में एक बार फिर से ऑपरेशन कमल एक्टिव होते होते रह गया। दरअसल कमलनाथ के नेतृत्व वाली कांग्रेस नीत सरकार ने भाजपा पर आरोप लगाया कि उन्होंने हमारे 9 विधायकों को बंधक बना लिया है। हालांकि 6 विधायकों को कांग्रेस नेताओं ने छुड़ा लिया, बाकी के विधायकों के लिए कहा जा रहा है कि वह जल्द ही वापस आ जाएंगे। आज इसी विषय पर हम चर्चा करेंगे।
तो जब हमें मालूम पड़ा तो जीतू पटवारी और जयवर्धन तो वहाँ चले गए थे आईटीसी ग्रैंड मनेसर में, तो वहाँ इन लोगों से संपर्क हो गया था। तो जिनसे संपर्क हो गया था वो वापस हमारे साथ आने तैयार थे, लेकिन वहाँ भारतीय जनता पार्टी के पूर्व मंत्री रामपाल सिंह, नरोत्तम मिश्रा, अरविंद भदौरिया, संजय पाठक पूर्व मंत्री, ये सब लोग वहाँ उनको पैसे देने वाले थे। वहाँ पे अगर छापा डल गया होता तो हमने तो, तो आज वो पकड़ लिया होता। लेकिन शासन हरियाणा में भाजपा का है, हमें गेट पर रोक दिया गया। लेकिन उसके बावजूद भी उनसे संपर्क हो गया था, बिसाहूलाल सिंह जी से भी और रामबाई से। रामबाई तो हमारे साथ वापस लौट आई, उनके साथ भी बड़ी गुंडागिर्दी की इन लोगों ने, रोकने की पूरी कोशिश की, लेकिन रामबाई बहादुर महिला है, उसने दो तीन गुंडों को ठीक किया, थप्पड़ मारा, चली आई हमारे साथ। वैसे अंदाज़ा था करीब दस ग्यारह विधायक थे, लेकिन चार रह गए उनके पास, वो भी आ जाएंगे हमारे पास।
क्या था मामला? मंगलवार की देर रात गुरुग्राम के मानेसर के आईटीसी रिजॉर्ट में एक हाई वोल्टेज ड्रामा देखने को मिला। यह ड्रामा उस वक्त हुआ जब मध्य प्रदेश सरकार के कुछ विधायक यहां देखे गए। इनमें बाहर से समर्थन दे रहे निर्दलीय विधायक के साथ ही साथ सपा और बसपा के विधायक भी मौजूद थे। जैसे ही इसकी खबर कांग्रेस को लगी तो उन्होंने अपने कोटे के मंत्री यानी कि जीतू पटवारी और जयवर्धन सिंह को वहां भेज दिया और उन्होंने बसपा की निलंबित विधायक रामबाई को छुड़ा लिया। लेकिन खबरें हैं कि इस दौरान हरियाणा पुलिस से नेताओं की झड़प हो गई और कांग्रेस नेताओं को वह रिजॉर्ट के भीतर भी नहीं जाने दे रहे थे। हालांकि बड़ी मशक्कत के बाद कुछ विधायकों के साथ कांग्रेस का संपर्क हो पाया। इस सियासी खींचतान के बीच कांग्रेस की टेंशन उस वक्त बढ़ गई जब प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान दिल्ली के लिए रवाना हुए।
ये कांग्रेस की मध्य प्रदेश की कमलनाथ जी की सरकार है, ये अपने अंतर्विरोध और अंतर, अंतरकलह से ग्रसित है। आप लोग देख रहे होंगे कि किस प्रकार से सरकार में उनके अपने अंदर विद्रोह है।
भारतीय जनता पार्टी का इस प्रकार के किसी भी जो आरोप प्रत्यारोप करने का जो प्रयास है, ये बहुत दुर्भाग्यजनक है। भारतीय जनता पार्टी का ऐसे कोई लेना देना नहीं है, ना ही भारतीय जनता पार्टी के इस प्रकार के कोई प्रयास हैं। उनका अंतर्कलह है तो उसका जवाब कमलनाथ जी दें, उसका जवाब सिंधिया जी दें या उसका जवाब दिग्विजय सिंह जी दें।
मुझे लगता है खिसियाई खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे। आप जो है वो तोड़ फोड़, आप जो है जुगाड़, जोड़ तोड़ करने में तो आप सबसे ज़्यादा माहिर है। अब जो है वो खुद उल्टे आरोप लगा, उल्टे आरोप लगा रहे हैं, तो उल्टा चोर जो है वो कोतवाल को डांटे, इस, इससे ज़्यादा कुछ नहीं कह सकते आप मध्य प्रदेश के हालात में।
इसी पे एक फॉलोअप है सर, वो बोले कि हम अब, वो हमारे विधायकों को अब जहां उनकी सरकार है, भाजपा की सरकार है, गुड़गांव में वहां रखते हैं, हम अपने विधायकों को वहां से छुड़ा के भी लाए।
मुझे लगता है इस तरह के सब इस तरह के फेक और फैब्रिकेटेड और फर्जी बातों से जो है वो अगर उन्हें लगता है कि उनको कोई फ़ायदा होने वाला है तो फ़ायदा नहीं होगा, बल्कि और एक्सपोज हो रहे हैं।
कांग्रेस नेताओं ने क्या कुछ कहा? असमंजस की स्थिति से गुजर रही कांग्रेस का कहना है कि उनकी सरकार पूरी तरह से सुरक्षित है। हालाँकि उन्होंने भाजपा पर जबरन विधायकों को खरीदने का आरोप लगाया। जीतू पटवारी ने दावा किया कि शिवराज सिंह चौहान, नरोत्तम मिश्र, भूपेंद्र सिंह और रामपाल सहित अन्य भाजपा नेता साजिश के तहत विधायकों को हरियाणा के एक होटल में जबरन ले गए। विधायकों ने हमें बताया कि भाजपा नेताओं द्वारा उन्हें जबरन वहाँ ले जाया गया। फिलहाल कांग्रेस ने दावा किया कि उनके छह विधायक वापस आ गए और दिग्विजय सिंह ने कहा कि बाकी के विधायक भी जल्द ही वापस आ जाएँगे। जैसे जैसे वक्त गुजरता गया आरोप लगते गए और एक विधायक ने तो दावा भी कर दिया कि उसे पांच करोड़ रुपए और मंत्री पद देने की बात कही है भाजपा ने, जिससे 25 करोड़ रुपए में काम चला ले। बार बार भाजपा नेताओं का नाम ले रही थी कांग्रेस, ऐसे में वो कैसे चुप रह सकते थे? भाजपा की तरफ से भी प्रतिक्रियाएँ आना शुरू हो गईं, लेकिन किनकी बातों में सच्चाई है यह बता पाना अभी मुश्किल है। शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि भाजपा की सोच सरकार गिराने की नहीं और अगर अपने बोझ से सरकार को कुछ होता है तो वह जाने। राज्य का हर वर्ग परेशान है, कांग्रेस के विधायक तक परेशान है। अब मामला उनके घर का है। आरोप हम लगाते हैं, यह कौन सी बात है? क्या मुख्यमंत्री ने कुछ कहा? हां, जब उनकी सरकार पर काले बादल मंडरा रहे थे तो वह कैसे चुप रह सकते थे? कमलनाथ ने कहा कि हॉर्स ट्रेडिंग की बात तो सच है, लेकिन हमारी सरकार स्थिर है। भाजपा को डर सता रहा है, आने वाले समय में उसके 15 साल के घोटालों का खुलासा होगा। जबकि भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा ने सभी आरोपों को खारिज कर दिया और कह दिया कि कांग्रेस सरकार अपने ही अंतःकलह से ग्रसित है। लेकिन एक बात तो समझ में आ गई, कांग्रेस कह रही है कि उनके 6 विधायक वापस आ गए हैं, जबकि बचे हुए विधायकों को भाजपा ने बेंगलुरु शिफ्ट कर दिया। और भाजपा का कहना है कि अभी और 15 विधायक हमारे संपर्क में हैं और अगर ऐसा होता है तो कमलनाथ की सरकार मुश्किल में आ जाएगी, क्योंकि कांग्रेस के पास 114 विधायक हैं और भाजपा के पास 107, बाकी बसपा, सपा और निर्दलीय के विधायक हैं। ऐसे में कुछ भी हो सकता है। देखना यह दिलचस्प होगा कि बचे हुए विधायकों को कांग्रेस वापस ला पाती है या नहीं, क्योंकि सरकार बनाने के लिए तो भाजपा अपनी निगाह गड़ाए हुए है।